नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं टेक्निकल सागर यूट्यूब चैनल मेरा नाम अभिशेक सागर है और आज हम बात करने वाले हैं लॉकी रैंसम वेर के बारे में क्या है ये कैसे फैल रहा है कैसे बे करने होते हैं Bitcoin के फॉर्म में होते हैं आपको पता है Bitcoin बैंक में काफी लवड़ा पड़ गया और जो एक्सपी रन कर रहे हैं जो मशीन हैं उनमें बहुत प्रॉब्लम हो गया फिर विंडूस के लिए बहुत सारे पैचेज निकाले गए जिन लोगों को रैंसम वेर अटैक हुआ था जो इतिकल हैकर्स हैं बहुत सारे जो प्रोग्रामर्स हैं उन्होंने रिवर्स इंजिनियरिं तो जो साइबर सेक्रेटी एक्सपर्ट हैं जो थोड़ा बहुत जानते हैं उनका यह करताव्य बनता है कि वह लोगों को बताएं यहां पर यह जो लॉकी है जैसे वानकराय का तो अलग एक्स्टेंशन था लॉकी का पहले सोला जी डिजिट का फाइल नेम हो जाता है बनके आता है उस इंवोईस में ऐसा होता है कि आपको कुछ पे करना है उसको कोई भी इंसान वह डॉक्यमेंट फॉर्मेट होता है उसको उपन करते हैं उसके बाद वह बुलता इनेबल मैक्रो सोचल इंजिनियरिंग टेक्निक का इस्तेमाल भी किया जाता है इसमें और जै अनियन रूटर के बारे में भी आपको बता चुका हूं कि डार्क वैब अगरा सर्फ करने के लिए गलत कामों के लिए इस्तेमाल होता है लेकिन इससे अच्छे काम भी किया सकते हैं यह आपकी बेसिकली क्या है आई-पी को हाइड कर देता है ऐसी वेबसाइट से ही डार्क शेडी वेबसाइट होते है मतलब क्रिमेनल की वेबसाइट होती है वाहां पर जाकर आपको पैसे अरुपिशन इल्हारों गाटा सारा देटा तबह हो जाता है तो यहां पर मेरा काम है आपको शरक्षित रखना साइबर सिक्यूर्टी हमारा टॉपिक है हम किसी को अटैक हम लोगों को cyber security की बारे में बताते हैं ताकि वो सिक्योर रहे पाएं अभी ये दुबारा इसके attacks काफी देखने को मिल रहे हैं lucky ransomware के कैसे बचना है आपको email आए और अगर वो बोले कोई invoice है macros enable करने के लिए बुले तो आपको अंदाजा लग जाए कि ऐसा कुछ है तो आप उसमें आगे ना बड़े उस email को डिलेट कर दें कुछ नहीं बिल्कुल भी कोई attachment बिना जाचे परके download ना करें हो सकता है आपके computer antivirus ना हो और अपका computer infected हो जाए आपकी important file आपकी family की बहुत सारी पुरानी यादे फोटो वगेरा क्योंकि हर कोई office में काम नहीं करता तो आपकी काफी यादें जा सकती हैं फिर वो कभी आपको मिलेंगी नहीं इसलिए सुरक्षित रहें सीखते रहें अगर आपको ये वीडियो अची लेगी तिस है